अच्छा सद्गुरू, आज कल की दुनिया में एक महा मारी है, पब जी, क्या पब जी खेलते हैं? अरे मैंने इसका नाम ही तब सुना जब प्रदान मंत्री जी ने तीन दिन पहले इसकी बात की ये एक तरह का लड़ाई का खेल है किया? जी, लड़ाई का खेल है। तो मेरे कई दोस मुझसे बात करने से ज़्यादा PUBG खेलना पसंद करते हैं. शायद ये मेरे बारे में कुछ बताता है, पर वे PUBG ज़्यादा खेलना चाहते हैं. उस खेल की बुनियाद हिंसा है और वे इतना समय PUBG खेलते हैं आपको क्या लगता है कि PUBG का आजकल के यवाओं के मन पर और सभी खेलने वालों पर क्या असर पड़ रहा है यह हमें किस दिशा में लेकर जा रहा है देखे अगर कोई मज़े के लिए कुछ समय कोई गेम खेलता है तो यह मेरे लिए कोई मुद्दा नहीं है लेकिन मैंने सुना है मुझे नहीं पता कि भारत में क्या आकड़े हैं पर अमेरिका में 18-26 साल के लोग दिन में उसतन 4.5-6 घंटे तक ये गेम खेलते हैं मुझे लगता है हम एक बेवकूफ पीड़ी तयार करेंगे हाँ अगर आप स्क्रीन पर चितरों को मारकर हीरो बन रहे हैं फोन स्क्रीन पर बड़े स्क्रीन पर या फोन पर फोन स्क्रीन मुझे नहीं लगता कि ये बहादूरी है ये बेवकूफी है बस मजे के लिए कुछ खेलना अलग बात है आप कुछ समय तक कुछ खेल सकते हैं कोई भी मन चाहा खेल खेल सकता है ये ठीक है लेकिन पूरी जिंदगी कोई बस यही या वही खेलता रहे मुझे लगता है कि आप कुछ बड़ा ढूनने की कोशिश कर रहे हैं वो बड़ी चीज जो आपके पास नहीं है आप फौजी बनना चाहते हैं पर आप में अपना खून बहाने की हिम्मत नहीं है युद्ध का मतलब दूसरों का खून बहाना नहीं है आप वहाँ जाते हैं क्योंकि आप अपना खून बहाने को तयार है आप ऐसा चाहते नहीं हैं पर आप तयार है यही एक युद्धा को अलग बनाता है क्योंकि वो वहाँ जाता है और वो मरने को तयार है शायद वो वापस आ जाए पर वो मरने को तयार है पर फोन पर नहीं